जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो चलिए फिर जल्दी से आज देखते हैं हम लोग वर्कमैन कंपनसेशन के बारे में बात करते हैं। देखो, वर्कमैन कंपनसेशन का मतलब क्या होता है, इसे हिंदी में कहते हैं श्रमिक क्षतिपूर्ति भत्ता। जैसे क्या होता है कि जब आप पार्टनरशिप की बात करते हो, इंडियन पार्टनरशिप की बात करते हो, तो इंडियन पार्टनरशिप में जो वर्कर होते हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए ये वर्कमैन कंपनसेशन क्या किया जाता है, बनाया जाता है। होता क्या है कि मान लीजिए कोई वर्कर काम कर रहा है, काम करते समय उसको चोट लग जाए या उसका एक्सीडेंट हो जाए या पार्टली डैमेज होने के साथ साथ फुल्ली डैमेज हो जाए, हो सकता है कि नहीं हो सकता? तो भाई सीधी सी बात है, एज आ एम्प्लॉयर क्या आपको उस एम्प्लॉय को पैसा देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? हंड्रेड परसेंट पैसा देना पड़ेगा। आपके यहाँ काम कर रहा है तो आपको तो पैसा देना पड़ेगा। तो अगर पैसा देना पड़ रहा है तो क्या लगता है दस बीस हज़ार रुपया देना पड़ेगा? नहीं भैया, ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, ऐसे आपको पैसा देना पड़ेगा। तो उस केस में आपके बिजनेस में कैश की क्या आने लगेगी, शॉर्टेज आने लगेगी। तो उसी शॉर्टेज को निपटने के लिए हम लोग पहले से ही क्या करते हैं, इस रिजर्व को बना लेते हैं, और जिसका नाम क्या है आपका, वर्कमैन कंपनसेशन। यानी अगर किसी श्रमिक को घाव लगती है, चोट चपेट लगती है, तो उस घाव या चोट चपेट से जो क्षतिपूर्ति होगी उसकी भरपाई इस प्रकार के रिजर्व से की जाएगी। इतना क्लियर हो गया। अब मेन चीज़ ये नहीं है, मेन चीज़ इसके अकाउंटिंग ट्रीटमेंट से है। आपको जो समझना है वो आपका क्या है, आपका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट समझना है कि सर इस वर्कमैन कंपनसेशन का असली कहानी क्या है। देखो एक चीज़ जानो, अगर वर्कमैन कंपनसेशन, सोचो जरा एक बार कि ये वर्कमैन कंपनसेशन कहाँ लिखा होगा या इसकी एंट्री कहाँ हुई होगी, आपके बैलेंस शीट में हुई होगी। अब सवाल ये उठता है कि किस साइड हुई होगी, एसेट साइड या लाइबिलिटी साइड? तो आंसर है लाइबिलिटी साइड। ठीक है, तो अगर सर एक बात बताइए, मान लीजिए कोई क्लेम ही ना हो, कोई क्लेम ही ना हो तो क्या करेंगे? तो क्या करेंगे अभी कुछ देर में देखेंगे। और मान लो सर अगर क्लेम है, जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लिखता हूँ, ध्यान से समझिएगा, आपके सामने मैं कुछ सिचुएशन लिखता हूँ, उस सिचुएशन को समझो। जैसे पहली सिचुएशन, मान लीजिए आपने रिजर्व बनाया एक लाख रुपए का, ठीक है, मतलब आपने वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व कितने रुपए का बनाया, एक लाख रुपए का रिजर्व बनाया। पहली सिचुएशन, पहली सिचुएशन कि आपके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, नो इंफॉर्मेशन। ठीक है बेटा, दूसरी सिचुएशन कि सर हमारा जो क्लेम अमाउंट है वो लेस देन रिजर्व अमाउंट है। हमारा जो क्लेम अमाउंट है वो लेस देन क्या है आपका, रिजर्व अमाउंट है। मान लीजिए हमारा क्लेम आ गया अस्सी हज़ार का और रिजर्व कितने रुपए का है, एक लाख रुपए का रिजर्व बना ही है, तो यानी claim amount is a less than क्या आपका रिजर्व अमाउंट। तीसरी, तीसरी सिचुएशन कि sir claim amount, claim amount equal to reserve amount, equal to क्या आपका रिजर्व अमाउंट, यानी हमारा क्लेम कितने का है, एक लाख का है, और, अ, सॉरी हमारा क्लेम कितने का है, मान लीजिए एक लाख का है, और रिजर्व भी कितने रुपए का है आपका, एक लाख रुपए का रिजर्व है। तो ये सिचुएशन हो सकती है कि नहीं हो सकती? एक सिचुएशन और भी हो सकती है कि सर मान लीजिए claim amount, claim amount is more than, is more than reserve amount, ठीक है। मान लीजिए आपने रिजर्व कितने का बनाया, एक लाख का, क्लेम आ गया कितने रुपए का, एक लाख बीस हजार रुपए का। तो ये कुछ डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन है जिसमें आपको वर्कमैन कंपनसेशन की Journal Entry को क्या करना है, समझना है अच्छे से। पॉइंट क्लियर हो गया। पहली सिचुएशन क्या है आपकी कि जब कोई इंफॉर्मेशन ना हो। दूसरी सिचुएशन क्या है कि सर क्लेम अमाउंट लेस है आपके किससे, रिजर्व अमाउंट से। तीसरी सिचुएशन क्या है, क्लेम अमाउंट इक्वल है किससे, रिजर्व अमाउंट से। और चौथी सिचुएशन क्या है आपकी कि क्लेम अमाउंट ज़्यादा है आपकी किससे, रिजर्व अमाउंट से। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो अब इसी केस की Journal Entry हमें करनी है। आप लोग इस केस को आप लोग क्या कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा और बाद में देखिएगा। तो सबसे पहले हम सिचुएशन लेते हैं क्या कि जब कोई क्लेम ना रहे। देखिए लिखा भी क्या है यहाँ पे, कहता है if there is a no claim, if there is a no claim against the workman compensation reserve, ठीक है। तो अब मान लीजिए कि आपका रिजर्व का अमाउंट है कितना रुपया, एक लाख रुपया है। आपके रिजर्व का अमाउंट कितना है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, आपने कितना रुपया रखा है, एक लाख रुपया रखा है, ठीक है। आपके सामने पार्टनर है, मान लीजिए आपके दो पार्टनर हैं और इनका जो पीएसआर है, इनका जो क्या है पीएसआर है वो इक्वल इक्वल है। इनका जो पीएसआर है वो कितना है आपका, इक्वल इक्वल है। तो सर क्या एंट्री करेंगे इस सिचुएशन में, क्या एंट्री करेंगे? तो इस सिचुएशन में करना क्या है कि जो भी आपके रिजर्व का अमाउंट है, जो आपके वर्कमैन कंपनसेशन का अमाउंट है, वो उनके पीएसआर में क्या कर दीजिए आप, बांट दीजिए। उनके पीएसआर में क्या कर दीजिए आप, बांट दीजिए। यानी क्या एंट्री होगी जरा देखेंगे फॉर्मेट में।
एंट्री है बेटा हमारी workman compensation reserve account debit to A capital account to B capital account. और यहाँ पे रिजर्व कितने रुपए से, एक लाख से, और यहाँ पे इक्वल इक्वल बांटेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास हज़ार और पचास हज़ार। बताइए पहला केस समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पहला केस समझ में आ गया। अब आइए तुरंत दूसरे केस की तरफ चलते हैं। अब दूसरे केस में क्या होगा, दूसरा केस क्या होना चाहिए, अभी अभी बताया है कुछ देर पहले कि आपका जो क्लेम अमाउंट है वो ज़्यादा रहेगा कि कम रहेगा? कम रहेगा। देखिए दूसरा केस क्या कहता है, कहता है if the claim amount, if the claim of the workman compensation amount is lower than, क्या लिखा है, is lower than amount of workman compensation reserve. यानी सेम वही क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। आपका क्लेम अमाउंट बस हम थोड़ा सा बढ़ा देते हैं यहाँ पे। आपका क्लेम अमाउंट मान लीजिए इस बार कितना है, अस्सी हज़ार रुपया है, ठीक है। और आपका रिजर्व अमाउंट कितना था, आपका रिजर्व अमाउंट कितना है आपका एक लाख, ठीक है। और पार्टनर कितने हैं आपके, दो। इनका पीएसआर क्या है आपका, one is to one. Entry क्या होगी सर, जल्दी से देखेंगे, ठीक है। आइए, बिल्कुल सही, आपने जो मन में सोचा है वही एंट्री है। क्या एंट्री होगी बेटा, workman compensation reserve account debit to workman compensation claim. यहाँ पे कंपनसेशन के साथ क्या लग जाएगा, क्लेम। और फिर उसके बाद to A capital, to A capital, to B capital, to A capital to B capital. यहाँ पे रिजर्व में कितना आएगा बेटा, एक लाख। यहाँ पे क्लेम में कितना आएगा, अस्सी हज़ार। यहाँ कितना आ जाएगा, दस हज़ार। यहाँ कितना आ जाएगा, दस हज़ार। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, क्लियर हो गया। अब आगे देखते हैं, हम अपने तीसरे केस की तरफ चलते हैं। अब हमारा तीसरा केस क्या था, क्या होगा कि जब कंपनसेशन का पैसा और रिजर्व का पैसा क्या रहे, बराबर रहे। देखिए ज़रा क्या लिखा है, कहता है if the claim of workman compensation is equal, is equal to amount of workman compensation reserve. मतलब क्या है सर, आपका जो क्लेम अमाउंट आया।
आपका जो क्या आया बेटा, क्लेम अमाउंट आया वो एक लाख रुपया आया। कितना आया आपका? एक लाख रुपया आया। अब देखो क्लेम कितना है आपका, एक लाख रुपया है, और आपका रिजर्व कितने रुपए का था? एक लाख रुपया का था। ठीक है, पार्टनर कितने हैं आपके? दो पार्टनर हैं। रेशियो क्या है आपका? वन इज टू वन। ज़रा सोच के बताओ, क्या इसमें पार्टनर को कुछ दिया जाएगा? अरे सर इसमें कुछ बचा ही नहीं है, तो जब पार्टनर को बचा ही नहीं है तो क्या पार्टनर को कुछ दिया जाएगा? आंसर है नहीं सर। तो सर फिर क्या एंट्री करेंगे? फिर क्या एंट्री करेंगे? आइए देखते हैं। इसमें एंट्री होगी आपकी बेटा workman compensation reserve account debit कितने से? एक लाख से, टू वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम, और कितने रुपए से आपका? एक लाख रुपए से। कितने से आपका? एक लाख रुपए से। क्योंकि पार्टनर को कुछ देना नहीं है तो उनका कैपिटल भी किसी से क्रेडिट होगा भी नहीं। पॉइंट समझ में आ गया। अब आगे चलते हैं और अपने आखिरी केस की तरफ चलते हैं। हमारा आखिरी केस क्या है? कहता है कि इस बार आपका जो क्लेम अमाउंट है, आपका क्लेम अमाउंट मान लीजिए है एक लाख बीस हज़ार, और आपका जो रिजर्व अमाउंट है वो है आपका एक लाख, ठीक है। और आपके जो पार्टनर थे वो दो थे, इनका पीएसआर क्या था? वन इज टू वन। क्या करें सर, जो भी आपका एक्सेस अमाउंट है, ये है तो आपके लिए क्या लॉस है ना, ये आपके लिए क्या है? लॉस है। तो लॉस है तो इस लॉस के बैलेंस को आप रीवैल्यूएशन में भेजेंगे। इधर किधर भेजेंगे आप लोग? रीवैल्यूएशन में भेजेंगे। और रीवैल्यूएशन के किस साइड? क्योंकि लॉस है तो लॉस का बैलेंस किधर दिखाया जाता है? डेबिट साइड ना। तो रीवैल्यूएशन के किस साइड में जाएगा? ये डेबिट साइड में जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया। आइए एंट्री देखते हैं। देखेंगे workman compensation reserve account debit कितने से? एक लाख से। और यहाँ पे क्या होगा? To workman compensation claim account कितने से? एक लाख बीस हज़ार से। और फिर उसके बाद यहाँ पे क्या आ जाएगा? फिर रीवैल्यूएशन Revaluation account debit कितने से? बीस हज़ार से। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और इस रीवैल्यूएशन का जो बैलेंस है वो आखिरी में पार्टनर से ही तो वसूला जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पॉइंट क्लियर हो गया। तो इसी के साथ आपका ये वर्कमैन कंपनसेशन वाला कॉन्सेप्ट भी क्या हो गया, खत्म हो गया। क्या देखा आपने वर्कमैन कंपनसेशन में, एक बार जल्दी से देख लीजिए। आपने सबसे पहले देखा कि कोई इंफॉर्मेशन नहीं है तो सारा का सारा पैसा क्या करेंगे, ओल्ड पार्टनर में, ओल्ड पार्टनर में क्या करेंगे हम लोग, डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, वो भी किस रेशियो में, उनके ओल्ड रेशियो में। क्लियर हो गया। दूसरे केस में आपने क्या देखा कि आपका जो रिजर्व रहेगा, जो आपका क्या रहेगा, रिजर्व रहेगा, इसमें से क्या करेंगे, क्लेम अमाउंट माइनस करेंगे, फिर कुछ बैलेंस बचा और फिर इस बैलेंस को क्या करेंगे, ओल्ड पार्टनर में, इनके ओल्ड रेशियो में क्या कर देंगे हम लोग, बांट देंगे। और तीसरा क्या रहेगा आपका, भाई जो हमारा रिजर्व रहेगा वो बराबर है किसके, क्लेम के। तो पार्टनर में कुछ भी नहीं बटेगा, पार्टनर में क्या होगा, कुछ भी नहीं बटेगा। और फिर इस केस में क्या होगा कि जो आपका रिजर्व अमाउंट है वो क्या है आपका, लेस है आपके किससे, क्लेम अमाउंट से। तो जो आपका एक्सेस लॉस हो रहा है, जो आपका क्या हो रहा है, एक्सेस लॉस हो रहा है, इसे हम कहाँ भेज देंगे, रीवैल्यूएशन अकाउंट में भेज देंगे। किस साइड, डेबिट साइड। किस साइड भेज देंगे, डेबिट साइड। बताइए कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? कॉन्सेप्ट में कोई समस्या तो नहीं आ रही है? पक्का? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट पॉइंट हमारा है बेटा, ध्यान देंगे, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, जिसे हम आई एफ आर भी कहते हैं। जिसे हम क्या कहते हैं आपका, आई एफ आर। ये इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व होता क्या है? देखो क्या होता है कि जैसे जो कंपनियां होती हैं बेटा, वो मार्केट में इन्वेस्टमेंट करती हैं। मार्केट में क्या करती हैं, इन्वेस्टमेंट करती हैं। अब आपको भी पता है इन्वेस्टमेंट किस में करेंगी। मान लीजिए इसमें इन्वेस्टमेंट कर रही हैं वो शेयर्स में या डिबेंचर में, तो आपको भी पता है कि मार्केट में अप एंड डाउन होता रहता है। मार्केट चढ़ती भी है और मार्केट क्या होती है, घटती भी है। अब चढ़ने पे आपने लगाया है तो जैसे जैसे चढ़ेगा वैसे वैसे आपको प्रॉफिट होगा। मेरी क्लास में एक बच्चा है जिसका नाम है युवराज सिंह। एक दिन इसने मेरे मोबाइल में एक ठो गेम पता नहीं कौन सा डाउनलोड किया, हवाई जहाज उड़ने वाला। उसने कहा सर जैसे जैसे हवाई जहाज उड़ेगा आपका पैसा बढ़ेगा। हम कहे अच्छी बात है।
हम कहे बहुत अच्छी बात है, लगाओ साले को, उड़ाओ जितना उड़ा पाओ। कहा नहीं नहीं आप पे नहीं है ये, अपने आप उड़ेगा। हम कहे अच्छा ठीक है। पहली बार लगाया इसने, कुछ देर उड़ी, उसके बाद क्रैश हो गई। मैंने कहा कोई बात नहीं। दूसरी बार जैसे लगाया तुरंत लुप दे क्रैश हो गई। <laughs> तीसरी बार भी फिर लुप दे क्रैश हो गई। हम कहे यार मेरा पैसा लग रहा है क्या? कह रहा नहीं सर पचास रुपया बोनस मिला है। हम कहे भैया यो बात है। तो आप देखो मार्केट भी ऐसी है, मार्केट भी ऐसी है। तो उस मार्केट में भाई सीधी सी बात है, आपको प्रॉफिट भी हो सकता है और आपको क्या हो सकता है, लॉस। एक बात बताओ, रिजर्व किसके लिए बनाया जाता है, प्रॉफिट के लिए या लॉस के लिए? लॉस के लिए। तो इस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू जब डिक्रीज होती है तो आपको लॉस होता है। उसी लॉस को बचाने के लिए इस प्रकार के रिजर्व को हम लोग क्या करते हैं बेटा, क्रिएट करते हैं। समझ में आ गया, पॉइंट क्लियर हो गया। अब क्या सिचुएशन आएगी या क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट आएगा, अब इसकी बारी है। ध्यान से देखिए, ये कुछ केसेस मैंने आपके सामने रखे हैं, पाँच केसेस आपके सामने आएँगे। पहला क्या कहता है कि जब book value of investment equal to the market value of investment. मतलब क्या है सर इसका? मतलब मान लीजिए कि आपने इन्वेस्टमेंट किया एक लाख रुपए का, आपने इन्वेस्टमेंट कितने रुपए का किया, एक लाख रुपए का, और मार्केट में भी अभी उसका वैल्यू और रिजर्व आपने बनाया है, लॉस से बचाने बचाने के लिए आपने रिजर्व बनाया बीस हजार रुपए का, ठीक है। अच्छा, रिजर्व किस साइड दिखाया जाता है भाई? बैलेंस शीट में किस साइड दिखाया जाता है रिजर्व? लाइबिलिटी साइड ना। और इन्वेस्टमेंट किधर दिखाया जाता है? Asset side. तो आपने इन्वेस्टमेंट किया कितने रुपए का? एक लाख का, और लॉस से बचाने के लिए आपने रिजर्व कितने का बना दिया? बीस हजार का रिजर्व बना दिया। क्लियर? चलो पहला केस देखते हैं। केस वन कहता है कि सर मार्केट वैल्यू अभी भी इन्वेस्टमेंट की कितनी है हमारी? एक लाख है। बताइए लॉस हुआ कुछ आपको? कुछ लॉस हुआ? नहीं सर, कोई लॉस नहीं हुआ। तो यानी इस बीस हजार को क्या करेंगे, जो डब्ल्यू सी आर के साथ कर रहे थे वही इसके साथ भी कर देंगे। यानी जो रिजर्व है उसको हम उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में क्या कर देंगे, बांट देंगे। पहला केस समझ में आया। दूसरा केस देखिए, दूसरा केस कहता है कि book value of investment is less than the market value. मतलब क्या है, इन्वेस्टमेंट कितने का किया आपने? एक लाख का, और मार्केट में अब इसकी वैल्यू आ गई है नब्बे हजार। तो आपको लॉस कितने का हुआ? रिजर्व कितने का बनाया है?
तो कितना रिजर्व बाकी है अभी? तो इस देखो रिजर्व बीस का था, दस हजार चला गया, बचा कितना? इस दस हजार को क्या करेंगे? ओल्ड पार्टनर के उनके ओल्ड रेशियो में बांट देंगे। समझ में आ गया? केस नंबर तीन देखो। केस नंबर तीन कहता है कि market value of investment, book sorry book value of investment is more than market value. ठीक है, इससे पहले, इससे पहले ये वाला जरा देखो, ये पहला वाला मैंने निपटा दिया है। ठीक है, अच्छा इसके तीन भाग थे। हाँ, पहला वाला देखो, कहता है fall in the value of less than I F S R. मतलब क्या है, ये वाला केस का ये पहला पॉइंट मैंने यहाँ पे बताया था, ध्यान देंगे। मतलब इन्वेस्टमेंट वही नब्बे हजार का हो गया, तो बेटा लॉस कितने का हुआ, दस हजार का हुआ ना, तो बीस में से दस गया, बचा कितना, दस, बांट देंगे उसे। ठीक, अब ये वाला देखो, कहता है fall in, in the value more than I F S R. Sir मतलब क्या है इसका? मतलब इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व मतलब क्या है सर? बेटा इस बार आपको लॉस हो गया सत, मान लीजिए इस बार इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है सत्तर हजार, इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी है सत्तर हजार, इन्वेस्टमेंट था कितने का, एक लाख का। मार्केट में अब उसकी वैल्यू कितनी हो गई, मार्केट में अब उसकी वैल्यू कितनी हो गई, लॉस कितने का हुआ? तो बेटा तीस हजार का लॉस हुआ ना, तो रिजर्व से कितना एडजस्ट होगा, बीस, बचा दस, क्या करेंगे सर, बचा दस क्या करेंगे सर? भाई टोटल लॉस हुआ है तीस, एडजस्ट कर दिया आपने बीस, बचा कितना, दस, तो उस दस को फिर से भेज देंगे कहाँ, रीवैल्यूएशन अकाउंट में। कहाँ भेज देंगे, रीवैल्यूएशन अकाउंट में। अभी देखो ये डब्ल्यू सी आर वाला कॉन्सेप्ट देखो, यही वाला तो था। हाँ जी भैया, समझ में आ गया। अब अगला देखो, कहता है कि अब देखो, कहता है fall is fall in the equal of the fall in the value is equal to I F R, यानी लॉस हुआ सिर्फ बीस हजार का, यानी पहले वैल्यू कितनी थी एक लाख, अब कितनी हो गई, लॉस कितने का हुआ, पार्टनर को कुछ दोगे नहीं देंगे। समझ में आया कि नहीं आया, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आगे देखो, तो ये हो गया case one, case two, case three, case four. अब केस फाइव देखो, केस फाइव देखो, कहता है कि मार्केट में इस बार उस इन्वेस्टमेंट की वैल्यू कितनी हो गई, एक लाख बीस हजार। बताओ प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ, क्या हुआ, क्या करेंगे सर, किसको बांटेंगे, पार्टनर को बांटेंगे, लेकिन क्या बांटेंगे, पार्टनर को सबसे पहले रिजर्व बांटेंगे बीस हजार, ठीक है। पार्टनर को सबसे पहले बीस हजार क्या बांटेंगे? रिजर्व। और जो एक्सेस प्रॉफिट हुआ है बीस हजार, वो आप ट्रांसफर कर देंगे कहाँ? रीवैल्यूएशन के क्रेडिट में। कहाँ ट्रांसफर कर देंगे? रीवैल्यूएशन के क्रेडिट में, ठीक है। आइए क्वेश्चन करते हैं और समझते हैं, ठीक है बेटा। चलिए पहला केस उठाते हैं। पहला केस क्या है? इन्वेस्टमेंट हमारा कितना है, मान लीजिए, फिर से आइए यहाँ पे, इन्वेस्टमेंट कितना है आपका? एक लाख, ठीक है भैया। और रिजर्व कितना है आपका? बीस हजार। रिजर्व है कितना? बीस हजार। दो पार्टनर, नाम ए बी, और रेशियो क्या है इनका? Equal, one is to one. Case one, case one क्या था आपका? पढ़िए ज़रा। कहता है कि book value of investment is equal to the market value, ठीक है। यानी केस वन में market value, market value of investment बेटा एक लाख है। बताइए कुछ लॉस हुआ आपको? कोई लॉस हुआ? नहीं सर। तो क्या करेंगे, ये जो आपका रिजर्व है बांट दीजिए, यानी क्या एंट्री होगी आपकी? Investment fluctuation reserve account debit to A capital to B capital. यहाँ पे कितना? बीस हज़ार। यहाँ पे कितना आपका? दस हज़ार। और यहाँ पे कितना? दस हज़ार। केस वन कंप्लीट। अब केस टू देखते हैं जल्दी से। केस टू, मार्केट वैल्यू आपकी क्या हुई है? डिक्रीज हुई है, ठीक है। मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना हो गया, मान लीजिए नब्बे हज़ार। तो बेटा लॉस कितने का हुआ आपको? आपको लॉस कितने का हुआ? दस हज़ार का ना। आइए जल्दी से, क्या एंट्री होगी? Investment fluctuation reserve account debit कितने से? बीस हज़ार से। To loss in value of investment कितना बेटा? दस हज़ार। और फिर to A capital, A capital account debit to B capital account debit. तो <clears throat> बीस में से दस गया, बचा कितना? दस। अब दस को बांट दो, कितना आएगा? पाँच हज़ार और पाँच हज़ार, पाँच हज़ार और पाँच हज़ार। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब केस नंबर तीन देखते हैं। अच्छा, केस नंबर तीन में क्या था भाई, देखेंगे ज़रा। कहता है कि जब fall in the value is more than I F S R, है ना, यानी ज़्यादा है आपका। केस नंबर तीन, ठीक है बेटा, मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इस बार बेटा मान लीजिए सत्तर हज़ार हो गया, तो आपको लॉस कितने का हुआ? तीस हज़ार का। ठीक है, आपको लॉस कितने का हुआ? तीस हज़ार का। तो investment fluctuation reserve account debit कितने का है? बीस हज़ार का है। और यहाँ पे क्या होगा? To loss in value of investment, यहाँ पे कितना? तीस हज़ार, और बचा यहाँ पे कितना? दस हज़ार। ये किधर चला जाएगा? रीवैल्यूएशन। तो रीवैल्यूएशन के ये किधर चला जाएगा? डेबिट साइड में चला जाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर? अब केस नंबर फोर देखेंगे। केस नंबर फोर क्या कहता है? कहता है equal in the value of I F R, यानी आपका वैल्यू डिक्रीज तो हुआ लेकिन आपके रिजर्व के बराबर डिक्रीज हुआ है। यानी केस नंबर फोर देखें, मार्केट वैल्यू of investment अस्सी हज़ार। मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट कितना आपका? अस्सी हज़ार। बेटा लॉस हुआ कि नहीं हुआ? इन्वेस्टमेंट था कितने का? एक लाख का। अब उसकी वैल्यू कितनी हो गई है? लॉस कितने का हुआ है? रिजर्व कितने का था? क्या पार्टनर को कुछ दिया जाएगा? नहीं दिया जाएगा। हम्म, हम्म, तो बाद में होगी जब पार्टनर का बनाएँगे तब। तो यहाँ पे क्या एंट्री होगी बेटा? Investment fluctuation reserve account debit कितने से? बीस हजार से, to loss in value of investment कितने से? बीस हजार से। पार्टनर को कुछ देना नहीं है इस बार। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा? तो ये है आपका case number four. Case number five देखते हैं। केस नंबर फाइव में आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू ज़्यादा हो गया था। इन्वेस्टमेंट का वैल्यू क्या हो गया था? ज़्यादा। <clears throat> केस नंबर फाइव, ठीक है। तो market value of investment one lakh twenty thousand. Market value of investment कितना? वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ? आपको प्रॉफिट कितना हुआ? बीस हज़ार का आपको प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो अब इस प्रॉफिट को क्या करेंगे सर? इस प्रॉफिट को उनके रीवैल्यूएशन अकाउंट में हम ट्रांसफ़र कर देंगे। क्लियर हो गया बेटा? आइए <clears throat> इसकी एंट्री देखते हैं। इसकी एंट्री मैं इधर कर रहा हूँ, देखेंगे। <clears throat> Investment fluctuation reserve account debit कितना आपका, कितना आपका बीस हजार to A capital to B capital, यानी पहले इस रिजर्व को बांटेंगे, ठीक। और उसके बाद जो आपको प्रॉफिट हुआ है यानी increase in value of investment account debit to revaluation account, और कितने से? बीस हज़ार। आपको प्रॉफिट कितने का हुआ है? बीस हज़ार का। ठीक है बेटा, समझ में आ गया। यानी आपका ये पांचवा केस क्या है कि जब आपका इन्वेस्टमेंट का वैल्यू क्या रहेगा, ज़्यादा हो जाएगा आपके, आपके रिजर्व अमाउंट से। ठीक है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो जाए मतलब आपको क्या हो जाए, प्रॉफिट हो जाए। अरे अब हर बार लॉस थोड़ा ना होगा यार, समझ में आ गया। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही जो आप लोगों ने क्या किया है, कंप्लीट किया है। तो आपने अभी तक क्या-क्या पढ़ लिया? आपने वर्कमैन कंपनसेशन पढ़ लिया, आपने इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व पढ़ लिया। कल की क्लास में हम रीवैल्यूएशन अकाउंट पढ़ेंगे और रीवैल्यूएशन के साथ-साथ हम पार्टनर कैपिटल अकाउंट को भी क्या करेंगे, कवर करेंगे। ठीक है भैया। कोई अब कोई भी अगर आपको समस्या हो तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे हमें क्या कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। और आने वाली बैचेस के लिए जैसे क्या होता है कि आप सी यू ई टी की भी अगर तैयारी करना चाहते हैं या CA Foundation की भी तैयारी करना चाहते हैं तो इसकी भी क्लासेस आपको इसी चैनल पे ही मिल जाएंगी। तो उनकी जानकारी के लिए भी आप हमारे इसी नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी आप सभी अपना ख्याल रखिए। क्लास कैसी लगी इसके बारे में ज़रूर कमेंट करिएगा। मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भोलेनाथ।